नमस्का दूस्तों मैं वाइब आपको और रिचान एकडमेस वागत करता हूँ आज 4x3 डारेक्शन कंट्रोल और का एनिमिशन देखता है लेकिन इसके पहले में आपको बूलबा चमुदा कि इसके वीडियो में ने अल्रीडी अप्रूर्ड कर लिए लेकिन वीडियो में ने चैनल ने अप्रूर्ड करता है तो अब आप ये वीडियो देख रहे तो नाइक जब मेरे वीडियो शेयर कीजिए लाइक कीजिए तो वीडियो के तरफ बढ़ गए तो पहले आपको क्या करना इसका थीरी पार्ट बता देता हूँ थीरी पार्ट में क्या है कि ये फोर है और ये थी है ये फोर मतलब का फोर पोर्स होते है कोनकुल से पोर्स है और थी क्या होते है थी पोजिशन होते है कोनकुल से पोजिशन से ये एक पोजिशन है के एक पोजिशन है और ये पोजिशन है पहले पोजिशन में क्या होता है Oil P की तरफ से A की तरफ जाता है और B का Oil R की तरफ जाता है एक position है Next position में क्या होता है P to P जाता है और A to R जाता है और जो third condition है उसमें क्या है जो इतने भी ports आपके PA, BA, R यह क्या हो जाते है क्लोज हो जाते हैं किदर भी नहीं जाएगा जहां पर वही पर रूप जाएगा और इसका construction कैसा होता है एक wall body होती है wall body के अंदर एक circular hole रहेगा circular hole के अंदर आपके यह spool है circular और यह क्या होते हैं यहां पर ऐसे reciprocate होते है और आपका जो पोजिशन के यह तीन पोजिशन क्या कर सकते हो आप अटेंड कर सकते हैं यह basic theory था अभी इसका यह जो first condition है first condition देखते है animation के तो पहले oil के होगा भी P की तरफ से oil P की तरफ से आया oil यह wall body में आया अभी वो क्या हो जाए NO pound की तरफ जा रहा है अपको अक्चिवाटर का पोट का है अभी जो अट्द्ध में पी रहे गा उधर का ork क्या हो रहा है d-c-wall में आया और अभी वो क्या हो रहा है थी-c-wall में ट्रोफ इस और यह एक पोजिशन एमका complete पोंगे Wynn कि यहां से भी जा सेंगा कि फैसी कवैटी के अंदर से जाएगा लेकिन क्या हो जाएगा वो यह we क्यों कुछ को सब्सक्रेडों फिर लाइक फिर का इक पूर्ट यूस्का जो आखो निए पुजिशन के टेट को तो एनिमेशन देख धी का अभी पी को आई वाल्व बॉडी में आया फिर अभी वो और एक जो आईल है वाल्व बॉडी में आया आए यांदर तो आमें वो क्या होगा यह इन्टर्नल केविटिनेस है आपका जो आ रहे है रिजर्वाय तो उसके तरफ को आप है ठीक है ऐसा ही एनिमेशन था अगर आपको कुछ डाउट है था आप कमेंट करके पुछ सकते हैं थैंकियो